हमने क्लिपर और क्लैम्पर के बारे में डिस्कस किया था। तो आज हम इस वीडियो में अपना कंप्लीट करने वाले हैं ट्रांजिस्टर, और ये इसका जो है वो पार्ट फर्स्ट है, इसके और भी पार्ट आएंगे तो उनको भी आप बहुत अच्छे से देखिएगा, क्योंकि वहाँ से भी आपको आपके एग्ज़ाम में हेल्प मिलने वाली है। ट्रांजिस्टर जो है आपको पता है कि जो हमने इससे पहले P N P, P N type के एक डिवाइस के बारे में पढ़ा था, जिसको हमने पी एन जंक्शन डिवाइस कहा था। तो पी एन जंक्शन जब डिवाइस बनाई गई तो उसके बाद जो वैज्ञानिक थे उन्होंने सोचा कि क्यों ना इसको थोड़ा सा और मॉडिफाई किया जाए, इसको थोड़ा सा और कुछ इस प्रकार से बनाया जाए, हो सकता है कुछ नया प्रोडक्ट बन जाए। तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना यहाँ पे दोनों जो दो सिरे होते हैं उसमें सेम टाइप का मटेरियल यूज़ किया जाए और बीच में डिफरेंट टाइप का मटेरियल यूज़ किया जाए। तो इसके लिए जो है अमेरिकी वैज्ञानिक थे, इन्होंने अपनी लैब में इसका प्रयोग किया और ये प्रयोग किया 1948 में, जिनमें वैज्ञानिक का नाम है विलियम शॉकले, जॉन बॉर्डिन और वेल्टर ब्रिटेन। इनके द्वारा ये प्रयोग किया गया और इनके द्वारा ही ट्रांजिस्टर का निर्माण किया गया। तो यहाँ पे इन तीनों के आप नाम, नाम याद रखिएगा, हो सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए। तो इस प्रकार से जो इन्होंने डिवाइस बनाई, यानी कि जो एलिमेंट बनाया, उसको यहाँ पे ट्रांजिस्टर कहा गया। यहाँ पे आपको बता दें कि इसमें दोनों सिरे पे जो होता है सेम टाइप का मटेरियल और बीच में जो है वो डिफरेंट टाइप का मटेरियल, सेमीकंडक्टर मटेरियल जो होता है ना, जैसे पी टाइप और एन टाइप, तो उसमें अगर दोनों तरफ हम सेम पी टाइप के यूज़ कर रहे हैं तो बीच में हमें एन टाइप का मटेरियल यूज़ करना होगा। तो इस प्रकार से हमारा जो ट्रांजिस्टर बनके तैयार होता है उसको हम पी एन पी ट्रांजिस्टर कहते हैं। इसके जो पार्ट होते हैं, अब यहाँ पे तीन पार्ट हैं तो इन तीनों पार्टों का नेम भी अलग-अलग होगा। तो इस सिरे को हम एमीटर कहते हैं, जहाँ से हमें इसमें करंट फ्लो करनी होती है, स्टार्टिंग में जहाँ करंट फ्लो होती है, यानी कि जहाँ से हम इनपुट देते हैं उसको एमीटर कहा जाता है। और बीच में जो हमारा डिफरेंट टाइप का मटेरियल यूज़ हुआ था उसको बेस कहा गया, और जो हमारा लास्ट में जहाँ से हमें आउटपुट मिल रहा है उसको हमने कलेक्टर कहा। इसी प्रकार से यहाँ पे हमने और दूसरे टाइप का यूज़ किया जिसको हम एन पी एन ट्रांजिस्टर कहेंगे, जिसमें इसके दोनों सिरे पर इसमें जो, अ, मटेरियल यूज़ किया गया, जो एन, अ, सेमीकंडक्टर यूज़ किया गया वो एन टाइप सेमीकंडक्टर यूज़ किया गया, और बीच में जो मटेरियल यूज़ किया गया वो पी टाइप का। इस प्रकार से हमारा जो यहाँ पे ट्रांजिस्टर बना उसका नाम रखा गया एन पी एन ट्रांजिस्टर। यहाँ पे जो सिंबल हैं इनके सिंबल बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो सिंबल जो है आप देख सकते हैं ये पी एन पी का सिंबल है, ये दोनों सिंबल यूज किए जाते हैं पी एन पी ट्रांजिस्टर के लिए। यहाँ पे आपने देखा होगा कि ये जो ई पार्ट लिखा हुआ है इसका मतलब एमीटर, सी का मतलब कलेक्टर और बी, बी का मतलब बेस। एक चीज़ और या-, याद रखिएगा कि जो बेस होता है ना ये बहुत पतला होता है, इसको बहुत ही थिन रखा जाता है। यहाँ पे जो एमीटर है पीएनपी ट्रांजिस्टर का जो डिफरेंस है वो क्या है सिंबल में, कि जो एरो आप देख रहे हैं एमीटर से जो यहाँ पे जो एरो आ रहा है ना ये बेस की ओर रहता है, इसकी डायरेक्शन जो रहती है वो बेस की ओर रहती है, ये आप देख सकते हैं दोनों तरफ, ठीक है। इसी प्रकार के हम एनपीएन ट्रांजिस्टर की बात करें तो इसका जो एरो होता है ना वो एमीटर की ओर जा रहा होता है, ये आप देख सकते हैं एमीटर की ओर जा रहा होता है, बस इसका इतना ही डिफरेंस होता है। और इन दोनों डिफरेंस को ध्यान रखिएगा, ये आपके क्वेश्चन एग्जाम में, अ, इस तरीके से सिंबल पूछे जाते हैं तो उनको आप याद रखिएगा।
अब आपके मन में आ रहा होगा कि ट्रांजिस्टर का ऐसा क्या बेनिफिट है जिसकी वजह से हम ट्रांजिस्टर का यूज़ कर रहे हैं। तो ट्रांजिस्टर का यूज़ करने के बहुत सारे बेनिफिट होते हैं। कुछ बेनिफिट मैंने यहाँ पे इंपॉर्टेंट बेनिफिट को लिख दिया है कि ट्रांजिस्टर जो होते हैं वो निम्न यानी कि बहुत ही लो वोल्टेज पर ऑपरेट हो जाते हैं। एक तो ये बेनिफिट हो गया। दूसरा है कि इनका साइज़ जो है ना वो बहुत छोटा होता है और इनका वज़न भी छोटा होगा। साइज़ छोटा होगा, वज़न छोटा होगा तो उसका जो यूज़ होगा यानी कि उसकी वजह से क्या होगा कि हमारी जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स की डिवाइस बनेगी वो भी छोटी हो जाएगी। तो ये भी एक बेनिफिट हो गया। ये जो है बहुत ही जो पावर है वो बहुत ही कम पावर कंज्यूम करते हैं, तो ये भी एक बेनिफिट हो गया। और बहुत अधिक समय तक हम इनका यूज़ कर सकते हैं तब तक जब तक जो इनका वोल्टेज है ना, यानी कि जैसे किसी ट्रांजिस्टर का हमने यहाँ पे बात की जाए, ये हमारा पीएनपी ट्रांजिस्टर है और इसका जो वर्किंग प्रोसेस है यानी कि इसका जो अधिकतम वोल्टेज है इस पे हम लगा सकते हैं वो पाँच वोल्ट का है। अधिकतम पाँच वोल्ट इस पे लगा सकते हैं, तो इसका मतलब ये है कि इसको हम काफ़ी समय तक यूज कर सकते हैं अगर इसका जो कार्यकारी वोल्टेज है अगर वो बढ़ाया ना जाए। अगर हमने उसका कार्यकारी वोल्टेज अगर बढ़ा दिया तो फिर ये ट्रांजिस्टर ख़राब हो जाता है। कहने का मतलब यही है। तो ये क्या है कि बहुत अधिक समय तक काम कर सकते हैं, जिसकी वजह से इनकी जो निर्धारित सीमा है वो अधिक ना हो, कार्यकारी वोल्टेज से इनकी सीमा अधिक ना हो। एक और बेनिफिट ये है कि ये शॉक प्रूफ होते हैं। इनमें जो डिवाइस जिस तरीके के मटेरियल यूज़ करते हैं फिर उसको अंदर से पूर, पूरी तरीके से शॉक प्रूफ कर दिया जाता है, तो ये शॉक प्रूफ होते हैं और किसी भी प्रकार के इनमें फिलामेंट की ज़रूरत नहीं होती है एक्सटर्नल टेम्परेचर को देने के लिए, क्योंकि इनका जो इंटरनल जो वर्किंग होती है उसी में ही जब इलेक्ट्रॉन और होल्स का कोलाइजन होता है तो उसी में इसमें हीट जनरेट होती है, जिसकी वजह से हमें एक्स्ट्रा फिलामेंट देने की आवश्यकता नहीं होती है। तो ये आपके यहाँ पे बेनिफिट हैं। यहाँ से भी आपके कोई ना कोई तरीके का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। हर एक पॉइंट को अच्छे से नोट कर लेना आप लोग। तो अभी तक हमने पढ़ा कि साधारणतः जो ट्रांजिस्टर होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक पीएनपी होता है, एक एनपीएन होता है। इसके आधार पर भी बहुत सारे, इसके बाद भी बहुत सारे ट्रांजिस्टर होते हैं, उनको हम जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे उस तरीके से पढ़ते जाएंगे। तो यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं सबसे पहले पीएनपी ट्रांजिस्टर और इसकी वर्किंग प्रोसेस को समझेंगे कि यह कैसे काम करता है पीएनपी ट्रांजिस्टर। ये आप देख सकते हैं, ये एक पीएनपी ट्रांजिस्टर है जिसको हमने अंदर इसको देख सकते हैं, ये आप जो छोटे-छोटे डॉट्स बनाए हैं ना, छोटे-छोटे गोले, ये डार्क नहीं है, इनको ही कहा जाता है होल्स के तौर पे इनको हमने डिनोट किया। और जो डार्क आप देख सकते हैं बिल्कुल पूरी तरीके से डार्क हैं ये, जैसे कि, तो इनको यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स के तौर पे हमने डिनोट किया। ये आपका पीएनपी ट्रांजिस्टर है, जैसे कि पहले ही बताया है कि एक तरफ पे जो पी टाइप का मटेरियल, दूसरी तरफ पे भी पी टाइप का मटेरियल, और बीच में जो बेस बनाते हैं वो बहुत ही थिन होता है, जिसको डिफरेंट मटेरियल का यूज़ किया जाता है, यानी कि यहाँ पे एन टाइप के मटेरियल का यूज़ किया गया है। जब ये ट्रांजिस्टर होता है तो इसकी कॉन्फ़िगरेशन की जाती है। वैसे तो कॉन्फ़िगरेशन बहुत टाइप की होती है, जिसको हम एमीटर बेस कॉमन एमीटर कॉन्फ़िगरेशन कहते हैं, एक कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन होती है, एक कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन होती है। पर यहाँ पे हम एक नॉर्मली कॉन्फ़िगरेशन का यूज़ कर रहे हैं जिसका नाम है कॉमन बेस। कॉमन बेस क्यों कह रहे हैं? क्योंकि यहाँ पे कॉमन जो है ना, कॉमन का मतलब होगा कि दोनों जगह पे उसका यूज़ किया जा रहा है। तो बेस जो है ना वो इस बैटरी पर भी यूज़ हो रहा है और बेस का इस बैटरी पर भी यूज़ हो रहा है। तो अभी आप कंफ्यूज मत होइएगा, आगे चल के हम इन सारी चीज़ों को और अच्छे से क्लियर होंगे। जब कॉन्फ़िगरेशन पढ़ाया जाएगा ना आपको, तब वहाँ पे बहुत अच्छे से क्लियर कर दिया जाएगा इन सारे पॉइंट्स को। यहाँ पे अभी सिर्फ आप इसकी वर्किंग जो है ना उस पर फोकस कीजिएगा। तो यहाँ पे क्या हुआ कि ट्रांजिस्टर जो है ना, ये दो टाइप से इसको हमने कॉन्फ़िगरेशन किया, यानी कि दो बैटरी का यहाँ पे इसको जोड़ा और जिसमें कॉन्फ़िगरेशन यूज किया वो बेस कॉन्फ़िगरेशन यूज किया गया। यानी कि यहाँ पे एक बैटरी जो है ये देख सकते हैं आप, जिसका नाम हमने वी ई ई रखा, और एक बैटरी जो है वो ये है बी सी सी, इसको रखा नाम। बी ई ई क्यों रखा? क्योंकि ये एमीटर से कनेक्ट है इसलिए बी ई नॉर्मल रख दिया, और बी सी सी क्यों रखा? ये क्योंकि ये कलेक्टर से कलेक्ट है इसलिए कनेक्ट है, इसलिए इसका बी सी सी नाम रख दिया, ताकि समझने में कन्फ्यूजन क्रिएट ना हो आपके लिए। तो यहाँ पे क्या हुआ कि जब इसको कॉन्फ़िगरेशन किया जाता है तो जो स्टार्टिंग एमीटर होता है, एमीटर और बेस, ये पार्ट देख रहे हैं आप, इतने पार्ट को समझिए सबसे पहले कि आप जैसे कि ये वाला हिस्सा आप देख रहे हैं, तो ये इस हिस्से को, सॉरी, इस हिस्से को फॉरवर्ड वाइज किया। फॉरवर्ड वाइज क्या होता है, हमने आपको पहले ही बताया है कि वाइसिंग जो होती है वो दो टाइप की होती है, एक फॉरवर्ड एक रिवर्स। इसके पहले हम बहुत अच्छे से डीपली डिस्कस कर चुके हैं किस तरीके से वो काम करती है, तो यहाँ पे वो सारी चीज़ें डिस्कस नहीं करेंगे। तो इस तरीके से हमने इसको फॉरवर्ड वाइज किया और फॉरवर्ड वाइज करने से क्या हुआ कि ये वाला पार्ट जो है, पी का मतलब है कि यहाँ पे पॉजिटिव जो है, पॉजिटिव जो है वो मेजॉरिटी कैरियर्स हैं। मेजॉरिटी कैरियर्स का मतलब हुआ कि यहाँ पे जो बहुसंख्यक हैं, जिनकी संख्या ज़्यादा है, वो होल्स हैं। तो इसको पी से कनेक्ट कर दिया और इसको यहाँ पे बेस को माइनस से बैटरी के यानी कि नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट कर दिया। तो इतना हिस्सा तो हो गया हमारा फॉरवर्ड वाइज। इसी प्रकार से जब दूसरे हिस्से की हो रहा है तो इस हिस्से को किया हमने रिवर्स वाइज। ध्यान रखिएगा ट्रांजिस्टर में हमेशा ही चाहे कोई सी भी आप कॉन्फ़िगरेशन कर रहे हो, वहाँ पे आपका एमीटर और जो बेस है यानी कि पहला पार्ट है उसको हम फॉरवर्ड वाइज ही रखेंगे और सेकंड पार्ट है उसको हम रिवर्स वाइज ही रखेंगे। तो यहाँ पे इस पार्ट को हमने रिवर्स वाइज किया। रिवर्स वाइज क्यों? क्योंकि देख रहे हैं आप कि ये जो है ये यहाँ पे P है, P का मतलब यहाँ पे होल्स ज़्यादा हैं और होल्स वाले पार्ट को बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से यूज़ किया। बैटरी का साइन तो आपको पता ही है कि एक जो बड़ा डंडा होता है वो पॉजिटिव होता है और छोटा डंडा होता है वो नेगेटिव होता है। तो यहाँ पे हमने इसको नेगेटिव यूज़ कर दिया और बेस जो हुआ, बेस को यहाँ पे बैटरी के पॉजिटिव वाले टर्मिनल से कनेक्ट कर दिया। अब क्या हुआ जब यहाँ ये इस तरीके से हमने कनेक्शन कर दिया तो उसके बाद यहाँ से जब बैटरी का जो चार्ज है वो यहाँ से इसको पॉजिटिव, क्योंकि यहाँ पे जो जिसकी संख्या ज़्यादा है वो पॉजिटिव चार्ज की ज़्यादा है, जिसको हम होल्स कहते हैं, तो यहाँ पे इसको ये फोर्स करेगा, क्योंकि एक समान चार्ज होता है वो एक दूसरे को आगे बढ़ाता है, यानी कि उसको कनेक्ट नहीं करता, खींचता नहीं है एक दूसरे की ओर। जैसे पॉजिटिव और माइनस हुआ तो वो एक दूसरे को खींचेगा, पास पास खींचेगा, एक दूसरे को आकर्षित करेगा, लेकिन जब एक जैसा है तो वो उसको प्रतिकर्षित करेगा। तो ये चार्ज जो है ये प्रतिकर्षित होते हैं और ये आगे बढ़ने लगते हैं। आगे बढ़ने से क्या होता है कि ये कुछ चार्ज जो होते हैं वो यहाँ पे बेस, बेस क्या है अब नेगेटिव, सॉरी बेस में क्या है कि नेगेटिव मेजोरिटी है। नेगेटिव का मतलब कि एन टाइप का मटेरियल है, इस वजह से यहाँ पे जो है इलेक्ट्रॉन्स की अधिकता पाई जाती है। इस वजह से क्या होगा कि कुछ इलेक्ट्रॉन जो होंगे ना एन बेस के, वो ऊपर की ओर जाएँगे। ये आप देख सकते हैं, ये डार्क डॉट आपको दिख रहा होगा, ये ऊपर की ओर जा रहे हैं और कुछ होल से इनका कोलाइजन हो जाता है। और जब इनका कोलाइजन हो जाता है तो इस वजह से यहाँ पे बहुत ही कम संख्या होती है इलेक्ट्रॉन्स की। तो इस वजह से क्या होता है कि यहाँ पे जब होल्स आगे बढ़ रहे होते हैं और कुछ इलेक्ट्रॉन्स का कोलाइजन हो जाता है तो यहाँ पे जब बैटरी का और ज़्यादा फोर्स लगता है तो ये होल्स जो हैं वो पोटेंशियल बैरियर को तोड़ देते हैं और पोटेंशियल बैरियर की वैल्यू कम हो जाती है, जिसकी वजह से फिर कुछ होल डायरेक्टली यहाँ पे आपके कलेक्टर बेस पे आने लगते हैं। तो ये इस तरीके से इसका ये वाला पार्ट काम करता है। फिर क्या होता है कि ये सेकंड वाले पार्ट की बात की जाए तो सेकंड वाले पार्ट यानी कि इतने हिस्से की बात करें तो यहाँ पे क्या है कि इसको हमने रिवर्स वाइज में यूज़ किया। तो यहाँ पे जो होल्स आ रहे थे और ये होल्स का चार्ज प्लस था, जिसकी वजह से ये जो पार्ट है ये बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट है और यहाँ पे चार्ज नेगेटिव है। तो इसकी वजह से ये क्या करेंगे, आकर्षित करेंगे। आकर्षित करेंगे तो ये यहाँ पे आएँगे और यहाँ पे आके ये बैटरी के अंदर जाने की कोशिश करेंगे, यानी कि बैटरी के अंदर ये इसको खींचेगी बैटरी। तो इस तरीके से यहाँ पे ये काम करता है। ट्रांजिस्टर का मेन फंक्शन क्या होता है, यानी कि मेन प्रॉपर्टी क्या होती है ट्रांजिस्टर की, कि वो करंट को चेंज करने की प्रॉपर्टी रखता है और इसी प्रॉपर्टी का यूज हम जो है वो ट्रांजिस्टर में सिग्नल को एम्पलीफाई करने के लिए करते हैं। एक टर्म यहाँ पे समझिए थोड़ा ध्यान से कि सिग्नल को एम्पलीफाई ये क्यों करता है और कैसे कर रहा होता है। तो यहाँ पे आपको बताया कि ये यहाँ पे जैसे ही ये होल्स चले तो यहाँ पे पहले तो पॉजिटिव चार्ज लगा, जिसकी वजह से इन पे थोड़ा सा फोर्स लगा। फोर्स लगने की वजह से ये आगे बढ़े और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज होने की वजह से इनने और खींचा। जैसे मान लीजिएगा आप किसी वस्तु को फॉर एग्जांपल यहाँ समझिए ये कोई वस्तु है और यहाँ पे कोई एक व्यक्ति फोर्स लगा रहा है और एक व्यक्ति फोर्स लगाएगा तो इस फोर्स की जो, यानी कि जो बल लगाएगा उससे क्या होगा कि ये वस्तु कम खिसकेगी। और मान लीजिएगा कि एक व्यक्ति यहाँ पे फोर्स लगा रहा है और दूसरा व्यक्ति यहाँ पे खींच भी रहा है, जिसकी वजह से क्या होगा कि यहाँ पे जो है वो उसकी फोर्स की वैल्यू बढ़ जाएगी और ये फोर्स और तीव्र गति से आगे बढ़ेगा। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे ट्रांजिस्टर में एक तरफ पे जो है फोर्स लग गया और दूसरी तरफ पे इसने खींचने की कोशिश की। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे जो जो आपका वो था, क्या बोलते हैं, प्रतिरोध था, रेजिस्टेंस था, उसकी वैल्यू कम थी और कम प्रतिरोध से अधिक प्रतिरोध की ओर इसने फोर्स करने की कोशिश की और जब कम प्रतिरोध से अधिक प्रतिरोध की ओर जाना होता है तो इसका मतलब होता है कि उसकी सिग्नल की वैल्यू जो है अब बढ़ चुकी है और यही सिग्नल जो है वो एम्पलीफाई सिग्नल हमें इसके आउटपुट पर मिलने लगता है। यही सारे पॉइंट हमने यहाँ पे नोट कर लिए हैं, एक एक करके इनको भी देख लीजिएगा। सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि करंट जो है इसकी करंट को बदलने की प्रोसेस होती है जिसका ही यूज़ किया जाता है, यानी यही एक इसकी मेन प्रॉपर्टी होती है। इस वजह से ये एम्पलीफाई में सिग्नल वगैरह को मॉडिफाई करता है, सिग्नल को एम्पलीफाई करता है। और दूसरा क्या है, इसमें बताया था हमने कि इसमें आपको एमीटर बेस को सॉरी एमीटर बेस को फॉरवर्ड वाइज किया जाता है, जैसे कि यहाँ पे टर्मिनल पे कनेक्ट किया, और कलेक्टर बेस जो होता है उसको रिवर्स वाइज किया जाता है। ये वाला पॉइंट आपने देखा। फिर क्या है कि फॉरवर्ड वाइज वाले हिस्से में जो है वो होल्स जो हैं वो पॉजिटिव सिरे को पार करके बैटरी के पॉजिटिव सिरे से चले जाते हैं। ये यहाँ से फोर्स लगा और यहाँ पे वो जब वहाँ मटेरियल में गए, ये फोर्स लगने की वजह से तो होल्स को अपोज करेगा और अपोज करने की वजह से होल्स आगे की ओर बढ़ेंगे, जिसकी वजह से क्या होगा कि पोटेंशियल बैरियर जो है वो कम हो जाएगा और होल्स जो हैं, जो जंक्शन बन रहा था, जो पोटेंशियल बैरियर बन रहा था, उसको क्रॉस कर जाएँगे और आगे की ओर बढ़ जाएँगे। इस प्रकार से जो बेस है, बेस यानी कि बेस पार्ट था, उसकी चौड़ाई जो है वो और कम हो जाती है और ये पहले से ही डोप कम रहता है और इस वजह से जो बेस है उसका लगभग टू से फाइव परसेंट तक इसमें होल और इलेक्ट्रॉन्स का कोलाइजन होता है। ठीक है, इसके बाद पीएनपी में मुख्य चार्ज कैरियर जो होते हैं वो अगर कोई पूछे आपसे, जैसे क्वेश्चन कर दिया जाए आपसे एग्जाम में कि पीएनपी ट्रांजिस्टर में मेन जो चार्ज है वो कैरियर किसका है, तो आपको बताना है कि होल्स, क्योंकि पीएनपी में आप देखेंगे कि पी की ज़्यादा वैल्यू है, इसका मतलब है कि यहाँ पे जो चार्ज फ्लो हो रहा है वो होल्स की वजह से फ्लो हो रहा है। और अगर इसको वैल्यू में परसेंटेज में पूछा जाए तो 95% से लेके 98% तक जो चार्ज फ्लो हो रहा है ना पीएनपी ट्रांजिस्टर में, वो होल्स की वजह से ही हो रहा है, जो कि कलेक्टर की ओर चले जाते हैं। सेकेंड टाइप का हमारा ट्रांजिस्टर होता है NPN transistor. NPN transistor को आप यहाँ पे देख रहे हैं कि दो टाइप का मटेरियल, सेम टाइप का मटेरियल यहाँ पे इसके दोनों सिरों पर यूज़ किया गया है और डिफरेंट टाइप का जो सेमीकंडक्टर मटेरियल है वो बीच में यूज़ किया गया है, जिसको हमने एनपीएन ट्रांजिस्टर कहा है। एनपीएन ट्रांजिस्टर में क्या होता है, आपको पहले से ही जानकारी है कि एन में जो है वो अगर मेजॉरिटी कैरियर की बात करें, जिनकी संख्या ज़्यादा है उनको मेजॉरिटी कहा जाता है। तो एन में क्या होगा कि मेजॉरिटी किसकी ज़्यादा होगी, इलेक्ट्रॉन्स की होगी। और इलेक्ट्रॉन्स को हमने यहाँ पे किस तरीके से डिनोट किया है, डार्क वाले जो आप देख रहे हैं ना वो इलेक्ट्रॉन है, और जो बिल्कुल ओपन तरीके से है, डार्क नहीं है, बिल्कुल इस तरीके से बनाया हुआ है जैसे कि ये, ये होल्स को डिनोट कर रहा है। तो आपने देखा कि एन में जिसकी संख्या ज़्यादा है वो इलेक्ट्रॉन है, इसी प्रकार से यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन है। जब हमने इनका कॉन्फ़िगरेशन किया तो यहाँ पर भी हम कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन कर रहे हैं। कॉमन बेस क्यों कह रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे जो बेस वाला टर्मिनल है ना, ट्रांजिस्टर का, उसको दोनों तरह यूज किया जा रहा है, दोनों जगह पे यूज किया जा रहा है, दोनों बैटरी के टर्मिनल से जोड़ा जा रहा है, तो इसलिए हमने इसको कॉमन कहा है। यहाँ पे क्या करेंगे कि जो हमने पहले ही बताया है कि एमीटर और बेस वाला कॉन्फ़िगरेशन किया जाता है वो हमेशा फॉरवर्ड वाइज किया जाता है, और कलेक्टर और बेस वाला कॉन्फ़िगरेशन किया जाता है वो हमेशा रिवर्स वाइज किया जाता है। तो यहाँ पे आपको बताया कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की सबसे ज़्यादा अधिकता है, इस वजह से इस वाले टर्मिनल को हम बैटरी के एन सिरे से जोड़ते हैं और इस वाले बेस को जो है बैटरी के पॉजिटिव से जोड़ते हैं। ये हो गई हमारी बीईई बैटरी। इसी प्रकार से जो दूसरी बैटरी है जिसको हमने बीसीसी बैटरी कहा, ये क्या हो गया आपका बेस को इसने माइनस से कनेक्ट किया, यानी कि हमारा जो कलेक्टर बेस वाला टर्मिनल है इसको हमने रिवर्स वाइज में कनेक्ट किया। रिवर्स वाइज में की वजह से यहाँ पे इसको नेगेटिव से कनेक्ट करना होगा क्योंकि यहाँ पे पी पॉजिटिव ज़्यादा होगा और यहाँ पे नेगेटिव, इसका मतलब एन को यहाँ पे प्लस से हमने कनेक्ट कर दिया। तो ये हो गया हमारा रिवर्स वाइसिंग यहाँ पे कनेक्ट हो जाती है। अब क्या होता है कि जैसे ही यहाँ से हमने बैटरी को कनेक्ट किया, स्विच ऑन किया मान लीजिएगा, तो यहाँ से जो है वो नेगेटिव चार्ज है और नेगेटिव चार्ज यहाँ पे अपोज करेगा, इसको अपोज करेगा कि मतलब इसको धक्का देगा आगे की ओर। तो जो इलेक्ट्रॉन बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से भी इलेक्ट्रॉन निकले और यहाँ पे भी नेगेटिव चार्ज हुआ, तो इस वजह से ये इसको धक्का लगेगा, जिसकी वजह से ये इलेक्ट्रॉन जो है वो आगे की ओर बढ़ जाएँगे। जैसे ही ये आगे की ओर बढ़ रहे थे तो यहाँ पे आपको पता है कि बीच में हमने एक बहुत ही पतली परत लगाई हुई थी जिसमें पी टाइप का मटेरियल यूज़ किया था, जिसमें क्या था, पी टाइप के मटेरियल में जो संख्या ज़्यादा होती है वो होल्स की ज़्यादा होती है। तो कुछ इलेक्ट्रॉनों का तो यहाँ पे कोलाइजन हो जाएगा, कुछ इलेक्ट्रॉनों का कोलाइजन होने की वजह से क्या होगा कि जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो पोटेंशियल बैरियर को पार करने लगेंगे। पार करने का मतलब है ये आगे की ओर बढ़ जाएँगे। ये आप देख रहे हैं डायरेक्ट ही यहाँ पे आगे की ओर बढ़ गए। तो इस तरीके से कुछ इलेक्ट्रॉन डायरेक्ट आगे की ओर बढ़ जाएँगे। फिर यहाँ पे कलेक्टर बेस में जैसे ही इलेक्-, आपके इलेक्ट्रॉन आते हैं तो यहाँ पे क्या होता है कि कलेक्टर में जो इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं उनका भी चार्ज माइनस है और यहाँ पे बैटरी में जो टर्मिनल लगा हुआ है ये प्लस है, तो ये और इसको आगे की ओर खींचने का प्रयास करेगा, जिसकी वजह से क्या होगा कि ये जो इलेक्ट्रॉन है और गति से आगे की ओर आएँगे, यानी कि ये इलेक्ट्रॉन और गति से आगे बढ़ने लगेंगे और इस तरीके से हमारा जो एन पी एन ट्रांजिस्टर है ये भी काम करने लगेगा। ये भी ठीक वैसे ही प्रोसेस में काम करता है कि करंट की इसको चेंज करने की इसकी प्रॉपर्टी होती है, इस वजह से ये सिग्नल को एम्पलीफाई कर देता है। सिग्नल को कैसे एम्पलीफाई कर रहा है वो मैंने आपको बताया कि एक फोर्स यहाँ पे लग रहा है और एक इसको खींचने की ओर कोशिश कर रहा है, तो इसका मतलब हो गया कि ये जो है सिग्नल हमें, और सिग्नल का मतलब क्या है, सिग्नल का मतलब हमें एनर्जी मिल रही है, और एनर्जी तो क्या है आपको पता ही है कि ऊर्जा जो है वो संरक्षित रहती है, ना तो इसे हम उत्पन्न कर सकते हैं ना ही हम इसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो सिग्नल हमें मिल रहा है वो प्रवर्धित मिल रहा है, यानी इसकी एनर्जी, कुछ एनर्जी इस बैटरी से ली गई है। तो ये आपका एन पी एन ट्रांजिस्टर हो जाता है। अब आगे पढ़ना होगा हमें, इसकी कॉन्फ़िगरेशन को पढ़ना होगा। जैसे यहाँ पे हमने यूज़ किया था कॉमन बेस वाला, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में, तो एक भी वीडियो क्लास को मिस मत कीजिएगा। अगर आप सिलेक्शन के लिए सीरियस हैं तो हर वीडियो क्लास को देखिएगा, ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अब एक चीज़ और आती है कि जो हमारे ट्रांजिस्टर आते हैं ना, व्यावसायिक ट्रांजिस्टर, यानी कि जो हमारे ट्रांजिस्टर आ रहे हैं मार्केट में, इनको पहचानना कैसे है। पहचानने का मतलब ये है कि ट्रांजिस्टर में नॉर्मली तीन टर्मिनल होते हैं। नॉर्मली क्या तीन ही टर्मिनल होते हैं ट्रांजिस्टर में। जो हमारा पीएनपी और एनपीएन ट्रांजिस्टर है उनमें तीन टर्मिनल हो गए। तो अब टर्मिनल को पहचानेंगे कैसे, कैसे इसको पहचाना जाएगा, तो इसको पहचानने के लिए भी इसमें थोड़ा सा डिफरेंस किया जाता है, जिसकी वजह से हम इस टर्मिनल को पहचान लेते हैं। कैसे पहचानते हैं, जैसे मान लीजिएगा एक ट्रांजिस्टर ये आप देख रहे हैं, तो अगर कोई ट्रांजिस्टर इस प्रकार से मिले आपको कि जिसमें दो टर्मिनल इसके पास पास हैं, दो टर्मिनल पास पास हैं और एक टर्मिनल दूर है, तो जो पास पास टर्मिनल है ना उसके पास में देखिए, सबसे पहले समझिए कि बीच का टर्मिनल तो हमेशा बेस ही कहलाएगा। किसी भी ट्रांजिस्टर की आप बात करें तो ये बेस है, ये बेस है, यहाँ पे ये बेस है, यानी कि बीच का टर्मिनल तो हमेशा बेस ही कहलाएगा। अब पहचानना हमें इसमें एमीटर को है और कलेक्टर को है। एमीटर को हिंदी में शायद उत्सर्जक कहते हैं और कलेक्टर को संग्राहक, सॉरी हाँ संग्राहक ही कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो एमीटर हो गया, अगर दो टर्मिनल पास पास हैं तो इसका मतलब बीच वाला जो टर्मिनल है वो तो बेस हो गया और जो बिल्कुल पास है वो आपका एमीटर हो गया। इसी प्रकार से जो सबसे दूर है वो कलेक्टर हो गया। तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। मान लीजिएगा आपको ये ईबीसी मैंने लिखा, यहाँ पे ईबीसी नहीं लिखा, अब यहाँ पे उसने लिख दिया कुछ एक्स लिख दिया और आपसे पूछ लिया, ऐसा ही डायग्राम दे दिया आपसे और पूछ लिया कि बताइए एक्स क्या है। वहाँ पे तीन ऑप्शन दे दिया आपको, एमीटर, कलेक्टर, बेस। अब आपको अगर नहीं पता होगा तो आप शायद गलत कर सकते हैं उसको। तो यानी एक्स का मतलब क्या होगा कि यहाँ पे कलेक्टर है, ठीक है। इसी प्रकार से एक दूसरा इसका जो है वो पहचान होती है कि अगर इन तीनों टर्मिनल की जो दूरी है वो बराबर है, यहाँ पे दूरी क्या थी, इन दो की सी से लेके दूरी बहुत ज़्यादा थी, लेकिन अगर इन तीनों की दूरी बराबर ही है तो कैसा पहचानेंगे। तो पहचानने के लिए ये है कि बीच का टर्मिनल तो हमेशा बेस होता है, लेकिन जिस टर्मिनल की ओर एक छोटा सा डॉट बना दिया जाता है, छोटा सा बिंदु बना दिया जाता है, ये आप देख रहे हैं डॉट भी लिख दिया है मैंने यहाँ पे और ये डॉट बना दिया है, तो जहाँ पे डॉट बना होता है ना वो कलेक्टर टर्मिनल कहलाता है। इसी प्रकार से एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, यही आपको सेम डायग्राम दे दिया और डायग्राम देने के बाद आपको यहाँ पे जैसे मैंने लिख दिया ये नहीं लिखा और आपसे पूछा कि बताइए एक्स क्या है, तो आपको बताना है कि ये कलेक्टर है। इसी प्रकार से जहाँ पे डॉट नहीं है वो फिर यहाँ पे एमीटर हो जाता है।
आपने देखा होगा कुछ ट्रांजिस्टर जो होते हैं ना वो पतले होते हैं और उसमें इस तरीके से तीन टर्मिनल होते हैं, चिप टाइप के आपने देखे होंगे कहीं ना कहीं किसी ना किसी सर्किट में देखे होंगे। और कुछ ट्रांजिस्टर होते हैं वो गोल होते हैं। आप कहेंगे गोल तो जो होता है वो कैपेसिटर होता है, नहीं, कैपेसिटर में दो टर्मिनल होंगे, लेकिन अगर गोल है तो उस ट्रांजिस्टर में तीन टर्मिनल होते हैं। आप ध्यान से देखिएगा कभी तो आपको तीन टर्मिनल दिखेंगे, इसका मतलब वो ट्रांजिस्टर ही है, ठीक है। तो यहाँ पे जो गोल वाले होते हैं ना उनको कैसे पहचाना जाएगा, तो इसके लिए बीच में जो है गैप बना दिया जाता है, या गैप बनाएंगे या कुछ इस तरीके का साइन बना दिया जाता है एमीटर और कलेक्टर के बीच में। अब बेस क्या होगा, बेस तो बीच में ही होता है, हमेशा बेस बीच में होगा चाहे किसी भी प्रकार का ट्रांजिस्टर हो। तो यहाँ पे थोड़ा सा गैप बना दिया जाता है और जो स्टार्टिंग में होता है, गैप से पहले जो होता है वो एमीटर होता है और जो गैप के बाद होता है वो कलेक्टर होता है। तो ये भी आपके इंपॉर्टेंट है, इन तीनों को भी आप अच्छे से नोट कर लीजिएगा और इन्हें अच्छे से ध्यान रखिएगा, यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आगे जो वीडियो होगा हम उसमें पार्ट सेकंड पार्ट में पढ़ेंगे कॉन्फ़िगरेशन के बारे में। कॉन्फ़िगरेशन कैसे होता है, तीन टाइप के कॉन्फ़िगरेशन होते हैं, एक emitter sorry common emitter configuration हो गया, एक कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन हो गया, एक कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन हो गया। तो उन तीनों को पढ़ेंगे वो कैसे काम करते हैं। फिर इसके बाद हम और आगे जाएंगे तो उसमें पढ़ेंगे आपके जो ट्रांजिस्टर हैं उनकी करंट होती है, कौन-कौन सी करंट होती है, अल्फ़ा, बीटा और गामा, इस तरीके की करंट होती है। तो इनको भी निकालेंगे, इनके फॉर्मूले होते हैं, यहाँ से न्यूमेरिकल आते हैं। तो इसी तरीके से हम आगे बढ़ते जाएंगे। अभी आप लोग परेशान मत होइएगा, आगे चल के मैं इस क्लास का टाइम जो है वो वन आवर का करने वाला हूँ और यहाँ से इसका टाइम भी फिक्स करने वाला हूँ कि कितने टाइम पे ये लाइव क्लास आपकी आए। तो इसके लिए आप ज़रूर कमेंट कर देना ताकि मुझे पता चल सके कि कौन सा टाइम सुटेबल है और उसी टाइम पे हम लाइव क्लास को यहाँ पे आपके सामने बना पाएँ। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो, हमारी मेहनत अच्छी लग रही हो, प्रयास अच्छा लग रहा हो तो दिल से लाइक कर देना, शेयर कर देना। कोई डाउट है तो कमेंट कर देना, मैं आपका कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करूँगा, या ना हो रिप्लाई पॉसिबल ना हो तो फिर मैं वीडियो में आपको उसके बारे में डाउट को डिस्कस करूँगा। और अगर आप नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और एक बात, इलेक्ट्रॉनिक्स में।